नमस्ते फ्रेंट्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है तो आज के वीडियो में सेयर करूं मैं अमननाथ यात्रा तो सावन महिना के तीसे सोंबार के सभी कोई को बहुत बहुत बधाई और सुभकावना है सभी कोई स्वस्त रहे सभी की मनुकावना भोले बावा पूर्ण करे तो अमननाथ यात्रा करने के लिए फिर से मैं कस्मीर आ पहुची हूँ तो यात्रा करने से पहले जो श्रीनागर में मैं दो तीन दिन ठैड़ी थी तो वहाँ पर मैंने कुछ साइड सीन्स भी देखे तो उसका भी देख सकते हैं तो सबसे पहले लोगों ने गुल मर्ग ग तो देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर नजारा था और बर्प से ढखा हुआ चारो तरफ था जबकि अभी स्नोफल कहीं भी नहीं देख सकते हैं पुड़ा खाली है और गर्मी भी कापी है तो यहां पर विजिटर आ रहे हैं पर उतनी संख्या में लोग नहीं है कम है तो जो पत्थरों को बीज में जो यह दंगा बहती है तो यहां भी कहीं भी स्नोफल नहीं है और नहीं ठंड है करवी है तो मौसम बहुत सुहावना है इसके वज़े से स्कूल के ताफी तारे बच्चों भी हैं पिकनिक के लिए आया हुए है तो बहुत ही अच्छा यहां जगह है बहुत ही प्रकिति की सुन्दरता यहां प्रपनी हुई है तो हम लोगोंने अमर्नात यात्रा करने से पहले कुछ साइट से इंभी जिप किये थे जिसमें की दूद पत्री और बुकल गार्डन और गुल्ग मार्ग सोनमार्ग तो वो सब का भ्यू थोड़ा थोड़ा देख और ठंड भी नहीं है तो कोई गर्म कपड़े के यहां जरूत नहीं है बिना गर्म कपड़े के भी समय और भूम सकते हैं है जोगी इस तरह Erd Rhagi it तो दिन में बहुत ही गर्मी पड़ती है, रात में थोड़ा मौसम सुहाबना हो जाता है, तो यहां का गार्डेन का भीवी देख रहे हैं, जो स्रीन अगर के आज पास है, तो जिसमें की मुगल गार्डेन, सालीमार गार्डेन और चेस्मीन गार्डेन, काफी सारे गार्डेन तो जिसमें की winter के बहुत सारे flowers खुबसूरत खिले हुए है पूरा garden खुलों से भड़ा हुआ है जिसमें की tulip garden अभी बंध हो चुका है तो tulip garden अप्रिल में ही खुलते हैं जिसका भीव बहुत खुबसूरत लगता है देखते ही बनता है जिसका की वीडियो भी मैंने अप्रि खिले हुए है जिसमें की गेंदे के फूल और हॉली होग सालविया तो जो भी विंटर के फूल होते हैं जो कि हमारे इहां विंटर में खिलते हैं तो इस समय देख रहे हैं खिले हुए है पुरा गार्डन फूलों से बना हुआ है और मोर पंखी का पौधा काफी सारे बहुत ह खुब सुन्दर लगते हैं तो देख सकते गार्डन का और जो बहुत ही खुबशूरत और मनमोहक है तो धूप हलकी है पर गडमी के बज़से भी यहा पर देख़ रहे हैं बहुत आधमी में कम अरहे हैं पर खुबशूरत ने जाला देख रहे हैं गार्डन का तो लोग पेर तो प्र हुज के अमर्नाथ यात्रा कर ने के अलिए पहुँचे तो अमर्नाथ यात्रा करने के लिए पहुचे हैं। पाल्की का सहाड़ा लेते हैं या घोड़े का सहाड़ा लेके भी जाते हैं पाल्की का सहाड़ा लेते हैं तो अपना बहार दुसरे किसी पे देने से अच्छा है कि अगर आप स्वस्थ है तो पैदल यात्रा ही करना चाहिए तो वैसे यहां आने से पहले डॉक्टर से पंजी करन करा के ही आना पड़ता है तो सर्टिपिटिक लेके ही आना पड़ता है तो यहां का नजारा बहुत ही खुबसुरत है तो यहां मौसम बदलते रहता है कभी धूप कभी बारिस पर यहां पर देख रहा है जगा जगा जनक खा सकते हैं जिसमें सुद्ध साकाहारी है और बहुत लिए शुनदर वेवस्ता हैं आपको अभी देख रहे हैं, तो चारों तरफ पहारों से घीडा हुआ द्रिश्ट बहुत ही सुनदर और मनमोहक द्रिश्ट है, देख सकते हैं, बहुत ही मौसम भी यहां कावी बहुत नहीं है क्योंकि गर्मी काखी सल पड़ी है इस बज़े से तो यह गुफा करना जाड़ा तो सभी देख सकते हैं बहुत मन मोहक और भगवान भोलेनात के गुफा जिसमें किसी में गुफा में हेमलिंग बनते हैं बर्प के तो उसी को देखने के लिए हम लोग यहां आ पहुची है तो वैसी सुझते बहुत है दिनों से हम बर जाते हैं जब अ chciaता है क्योंकि पैश। पर सकस्सस होता नहीं है, तो इस साल बाबा के गर मर्जी होगी, तभी हम यहां आप पहुचे हैं, तो काफी दिनों से मेरे ने प्लाइन मना के रखे थी कि काश्मीर घूमना है, तो काश्मीर भी तो घूम लिए और उसके बाद अमरनाथ आप पहुचे हैं, तो ये बाबा का ही मर्जी होगा क्योंकि उनके मर्जी के बिना यहां आना संभव नहीं है जब बाबा बुलाते हैं तभी आते हैं तो इस्वर पिठीबी के हर कोना कोना में बसते हैं जहां हम याद करते हैं वही प्रभू है तो जिसको जहां प्रभु बुलाते हैं वहीं जा पाते हैं तो उनके मर्जी के बिना यहां आना संभब नहीं है जब प्रभु का मर्जी होगा तभी हम आ पाते हैं तो इसके लिए बहुत बहुत प्रभु को सुक्रिया जो कि हम यहां तक आ पहुँचे तो बोलिये बाबा भोले नात कीजे बाबा बड़फानी अमर नात कीजे